स्पीकर सर आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया इसका मैं बहुत बहुत आभारी हूँ धन्यवाद कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिर किसान का मुद्दा भी बजट का मुद्दा है आप उनका अधर कीजिए तो बात है कि इन तीनों कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कॉंटेंट कोई भी व्यक्ति तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाता है खरीद सकता है का लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी आनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाते हैं वो स्टॉर कर सकते हैं कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाते कर सकते हैं दूसरे कानून का कॉंटेन्ट एसेंशल कमोडिटीज एक्ट को खतम करने का दूसरे कानून का कॉंटेन्ट जमा खोरी को अनलिमिटेट तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेन्ट तीसरा कानून का कॉंटेन्ट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेंट आपको याद होगा स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर आप बजट फैमिली प्लानिंग का आप बजट पर बात सर सालों पहले सालों पहले फैमिली प्लानिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं इंटेंट की बात करता हूं कानून के इंटेंट की बात आज क्या हो रहा है जैसे करोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं आप बजट पर चर्चा करने बजट पर बजट पर बजट पर आ रहा हूं चार लोग चलाते हैं हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो ये किसकी सरकार है हम दो हमारे दो की तो पहले कानून का इंटेंट बताता हूं पहले कानून का इंटेंट थि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सब्जी को भेचने का अधिकार ये है पहले पहले कानून का इंटेंट नुकसान किसका होगा नुकसान ठेलेवानों का होगा नुकसान छोते भी अपारियों का होगा नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की इंटेंट की बात करते हैं दूसरा कानून का इंटेंट दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र का पूरे देश में अनाज, फल और सब्सक्राइश की मनौपली ने जारी है आज दूसरा मित्र चालेश प्रतिशा दिंदुस्तान का अनाज अपने साहिलों में रखता है यह कॉंग्रेस पारिशी की पैठग नहीं है यह सदन है और सब्सक्राइब अगर बज़ेश में रखेगा यह को यह सबाब है यह प्रधान मंत्री कहते हैं सर मैं आए ऑप्शन मैं अधक्सी आपको करना ताता हुए प्रधान मंत्री कहते हैं के लिए पुखारा व्हुता रहा हुए मैं पता रहा हुए आपने ओप्शन दिया है तीन ओप्शन दिया है पहला option भूख, दूसरा option भेराज़गारी, तीसरा option आतवत्या ये तीन option आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है? मामला ये है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस, सबसे बड़ा वियकार एग्रिकल्चर का है 40 प्रतिशद अबादी इससे जीती है 40 लाद करोर रुपे का धंदा है इसमें किसानों को फाइदा मिलता है तो दूसरे कानून का थोड़ा मैं इंटेंट समझा देता हूँ दूसरे कानून का इंटेंट है पानी दो पानी घर जाएगा पानी दो दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश की अनाज की स्टॉरिंग की मनोपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनोपली होगी वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा और जब वही किसान कंज्यूमर बनके अपना ही माल खरीदने जाएगा तो वही व्यक्ति अपने गोदाउन से अब जब बजट पर चर्चा है राष्ट पर आप चर्चा समावत कर दी परस्ताओं करके राष्पती जीको भेज दिया अब उसी पर फैसे कि राष्पति जी को हैं और आपका भी अपमान करना है सर यह आपका भी हभर है कि इस देश के जो रीड की हटी है किसान मजदूर छोटे दुकांदार भी आपारी उस रीड की हटी को तोड़ के तुक्डे करके जो मित्रों को दे दू रूल 2-1-8, 2-1-8, 2-1-8, Sir, Rule 2-1-8, 2-1-8, Sir, Rule 2-1-8, Sir, the debate on appropriation bill shall be restricted to the matters of the public importance or administrative closely employed in the grants covered by the bill which have not already been raised. while the relevant demands of grants are under consideration, I would like to remind him that he should restrict his speech to the budget number two and he is claiming that 40% of the groceries and other things, vegetables, they are kept in Adhani's and Ambani's place. let him prove that, where from, he should place it on the table, where can he get all these documents, where statistics how has it, this can authenticate it. शड़िन पना करना है। शकीर्च्रकोट जाएगी। च्छ don ख बहर्यकत आर्फ ओना कर दिलने करदू हैं कब तहुए है कि अधिरंजन जी अधिरंजन जी को मठ आज कर सर्थ चाइज हो श्या daracuj की कलेक्टर सब्सक्राइब कर्दिक कल्एक वैदिभी अलार्व on the motion or any amendment move there too but the details of the grant shall not be discussed further than is necessary to develop the general point sir discussion of general point is allowed so discussion it is the discussion of general point discussion of general point is allowed in the rule book discussion of general point the budget of agriculture is not in the budget of agriculture is not in the budget of agriculture so when when it comes to agriculture is not in the budget why we can change agriculture why the vital order is simple you listen to this sir please 349 it says while the house is sitting a member who shall not interrupt any member while speaking by disorderly expression or noises or in any other disorderly manner while honorable member rahul kandhi is speaking i don't want to go to the other person i don't want to go to the other person oh मंत्री शोर डाल रहे हैं मंत्री ऐसा कभी हुआ नहीं मंत्री भाग रहे हैं तो हम दो हमारे दो वो आपको याद होगा वो फोटो होती थी चार हम दो हमारे दो फ्यूट से चेहरे थे संदर संदर चेहरे मोटे मोटे चेहरे हम दो हमारे दो खेर इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिर्फ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएगे हिंदुस्तान का फूट सिक्योरिटी का सिस्टम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकोनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बर्बाद कर दिया वहां नहीं रुके फिर गए जी एस्टी गबट सिंग टैक्स पाच अलग अलग टैक्स और फिर से उन्ही बिचारों पर आक्रमन उन्ही किसानों पर उन्ही मजदूरों पर उन्ही व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे मगर टैक्स माफ जरूर होगा जरूर होगा पाज़ता सुध्योग पतियों का टैक्स होगा एक मिट बेटी मैं माननी सुध्य से भी आगरे कर रहा हूं इदर भी आगरे कर रहा हूं अचे हैं पाँ चलो चलाओ मैं आ रहा हूं सुर्भें पे सर मैं आ रहा हूं बजेट पे मैं सर पांच मिनट में बजेट पे आ रहा हूं मैं फांडेशन लगा रहा हूं अभी फाउंडेशन तो पहले नोटबंदी फिर जीएस्टी फिर करोना के समय उन्हीं चार पाँच दस लोगों को पूरा वा पूरा कर्जा माग दस लाग करोर रुपे है जो भी ठाक कर्जा माग मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सीदी सी बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्योंकि आप ने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मज़़ूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड की हड़ी तोड़ दी मगर ये मत समझे कि ये किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में टॉर्च दिखा रहा है और एक आवाज से ये पूरा देश उटने वाला है पूरा देश एक आवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उटने जा रहा है और ये याद रखिये मैं कह रहा हूं लिक के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकांदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिक के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकांदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीट करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पर बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस्ट में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिर्फ किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूट चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो 200 किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदानजली नहीं दी मैं सब सामसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूँगा आप मेरे साथ ख़रे हो जाएए धन्यवाद कंगा हूं हूं ह इक फीक कि आफ тем ह कि एक कम है याई मान में सदिक कान माने सदिक Γर्ण माने सदिक गी प्लेच बैठे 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 में बैठे माने सदधन माने सदर्षगन इस सदन को चलाने की जिम्मेदारी आपने मुझे दिये है और को भी माने सदस्य कहेगा मैं आज उत्राखंड के मरे लोगों पर शर्धान जली अप्रिंद करता हूं कोई कहेगा कि मैं आज बोडर पर मेरे शर्धान जली अपरित खेंच हूं यह जिम्मेदारी आपने मुझे दिये आप बोलने तो